दोस्तों, कई बार क्या होता है कि अगर हम किसी को पास whatsapp massage भेजना चाहते हैं तो अगर उनका नंबर जो अपने फ़ोन में सेव नहीं है तो सबसे पहले हम उनके नंबर को अपने फ़ोन में सेव करते हैं। फ़ोन में सेव करने के बाद तब उनके हम सर्च करते हैं, whatsapp में जा करके सर्च करते हैं उनका नाम, फिर जिस नाम से मतलब सेव किए रहेंगे फिर उस नाम पे जब आ जाएगा टेक्स्ट मैसेज, चाहे फ़ोटो वीडियोस कुछ भी भेजते हैं। बट ऐसे करने पर बहुत सारे कॉन्टैक्ट नंबर सेव हो जाते हैं आपके फ़ोन में, जो कि अगर जो काम लायक नहीं है वो भी कॉन्टैक्ट नंबर आपके फ़ोन में जो है सेव हो जाते हैं। जो केवल आप एक ही बार अगर किसी के पास whatsapp massage करना चाहते हो कोई किसी भी इंसान को, और दोबारा मतलब आपको नहीं करना उसके पास मैसेज, तो ऐसे में बहुत सारे जब तक उसको सेव नहीं करोगे तो, तो आप whatsapp massage भेज नहीं पाओगे। तो ऐसे में बहुत सारे आपके पास नंबर, मोबाइल नंबर आ जाते हैं कॉन्टैक्ट नंबर में जो आपको नहीं चाहिए। तो ऐसे में एक तरीका बताने वाला हूँ इस वीडियो में, जिसमें केवल आपको उस बंदे का मोबाइल नंबर डालना है जिसको आपको whatsapp भेजना है, और डायरेक्ट उस, उसको जो है massage भेज सकते हो, चाहे टेक्स्ट मैसेज चाहे फोटो वीडियो कुछ भी आप भेज सकते हो। तो ऐसे तरीका मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो अगर आपको भी जानना है तो इस वीडियो को सबसे पहले आपको लाइक करना होगा, चैनल पर होता है चैनल को सब्सक्राइब कर देना, पास में घंटी बटन आएगा उसको भी दबा करके आप पे सिलेक्ट करना, जिससे कि हमें नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहेगी। तो चलते चलते हैं वीडियो की तरफ।
यहाँ पे देख पा रहा हूँ हम आ चुके हैं अपने फ़ोन स्क्रीन पर। यहाँ पर देख पा रहे हैं इसका नाम है whatsapp वेब, इस एप्लीकेशन का नाम है whatsapp वेब। सबसे पहले इसको ओपन करना है और ओपन करने के बाद यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर इस एप्लीकेशन में आपको बहुत सारे फीचर्स देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि अभी मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो इसको एप्लीकेशन को कैसे डाउनलोड करना है, कहाँ से डाउनलोड करना है, सारा कुछ इस वीडियो में आपको बताऊँगा। पहले इस वीडियो को आप पूरा देखना। एंड उसके बाद यहाँ पे देख पा रहे हो पहला ऑप्शन है whatsapp वेब का, दूसरा है स्टेटस सेवर का, एंड तीसरा है whatsapp क्लीनर, एंड यहाँ पर एक है डायरेक्ट चैट, एंड यहाँ पे गैलरी है, वीडियो स्प्लिटर है, बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो यहाँ पर अगर whatsapp वेब पे करोगे तो यहाँ पर किसी का whatsapp स्कैन करके उसका whatsapp अपने फ़ोन में चला सकते हो whatsapp वेब के थ्रू, जो लिंक डिवाइस अभी इस समय whatsapp में चल रहा है ना, उसका आप यूज कर सकते हो। और स्टेटस अगर किसी, किसी मतलब कोई बंदा आपका कोई फ्रेंड अगर स्टेटस लगाए अपने whatsapp पर, तो यहाँ पर अपने उस, तो यहाँ पर उसके whatsapp को अपनी गैलरी में आप सेव कर सकते हो। यहाँ पे अगला ऑप्शन आपको दिखा whatsapp क्लीनर का। तो अगर आप whatsapp क्लीनर पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर whatsapp में जितना भी मतलब जंक फाइल रहेगा उन सभी को डिलीट कर देगा। एंड यहाँ पर जो ऑप्शन मैं इस वीडियो में बताने वाला था उसका नाम है डायरेक्ट चैट। डायरेक्ट चैट पर आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख पा रहे हो, हो सकता है अलाउ मांगे तो अलाउ कर देना आप। तो लिख बोला है इंटर whatsapp नेम एंड यहाँ पे बोला है एस एम एस, है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आप जिस भी बंदे को whatsapp massage करना चाहते हो उसका यहाँ पर whatsapp नंबर आप डाल दो। मैं सबसे पहले अपने दूसरा whatsapp का नंबर यहाँ पर जो है डाल देता हूँ। एंड यहाँ पर इतना डालने के बाद मैं यहाँ पर लिखता हूँ ही, जैसे यहाँ पर मैंने ही लिखा, उसके बाद यहाँ पर थोड़ा नीचे करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा सेंड का ऑप्शन। अब यहाँ पर मैं सेंड पर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर दूसरा, मैं अब यहाँ भी आप अगर दो whatsapp चलाते हैं तो यहाँ पर पूछेगा आपका ऑप्शन, लेकिन यहाँ पर मुझे पहले से भेजना है तो यहाँ पर मैं पहले वाले whatsapp से भेजता हूँ दूसरा वाले पे। तो यहाँ पर जैसे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे सर्चिंग कर रहा है और जैसे ये सर्च कर लेगा तो यहाँ पर डायरेक्ट जो है चैट वाला ऑप्शन जो है खुल जाएगा, जो कि बिना नंबर यहाँ पर देख पा रहे हो डायरेक्ट जो है ये चैट हो चुका है, चैट वाला ऑप्शन जो है खुल चुका है और यहाँ पर ही लिख कर आ चुका है। और यहाँ पर मैं चाहूँ तो यहाँ पर सेंड कर सकता हूँ, तो ये massage जो है चला जाएगा जिसको भी भेजना चाहते हो आप।
तो यहाँ पर देख पा रहे ऊपर नाम भी नहीं लिखेगा क्योंकि आपने कॉन्टैक्ट नंबर को सेव ही नहीं किया तो नाम कहाँ से लिखेगा। तो इस तरीके से आप जो है किसी को डायरेक्ट मैसेज जो है भेज सकते हो। उसके बाद एक बार जब आप मैसेज भेज सकते हो तो यहाँ पे आप गैलरीज में कुछ भेज सकते हो और वीडियोस फोटोज़ कुछ भी भेज सकते हो यहाँ से, है ना। तो ये बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन है। अगर इसको डाउनलोड करना चाहते हो आप तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर इसको डाउनलोड कर दीजिएगा। तो I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तो जय हिंद, वंदे मातरम।